हेलो गाइज, आप क्लास सेवेंथ। बेटा मैं उस दिन आपको पढ़ाया था Decimal टू बाइनरी conversion. आज मैं आपको बताऊंगा decimal to octal conversion. Decimal to octal conversion. तो मैंने उस दिन बताया था आपको कि अगर आपका नंबर Decimal में है तो उससे अगर चाहे बाइनरी कन्वर्ट करना हो, चाहे Octal कन्वर्ट करना हो, चाहे हेक्साडेसिमल कन्वर्ट करना हो, तो उसके लिए हमें क्या करना होता है, तो उसके बे जिसमें कन्वर्ट करना होता है उसके बेस से हम डिवाइड करते हैं। आज हम उस Decimal नंबर है, मान लीजिए हमारा पहला है Decimal टू Octal conversion, जिससे हमारा है फोर सेवन एट, ये हमारा नंबर क्या है, Decimal नंबर है, ठीक है। इसको हमें कन्वर्ट करना है किसमें, Octal में, कन्वर्ट इनटू Octal, ठीक है। हमें नंबर जो दिया है Decimal दिया है, हमें कन्वर्ट किसमें करना है, Octal में। तो यहाँ पे भी हम वही सेम प्रोसेस करेंगे, जैसे बाइनरी में कन्वर्ट करना था तो दो से डिवाइड करते थे, इसको Octal में कन्वर्ट करना है, इसलिए आप किसको किससे डिवाइड करेंगे, एट से डिवाइड करेंगे। जैसे यहाँ पे हमारा है फोर सेवन एट, ये नंबर है, इसको हम एट से डिवाइड करेंगे, ठीक है। और एट से डिवाइड करेंगे, एट सिक्स या फोर्टी एट, ज़्यादा हो जा रहा है तो एट फाइव या, ठीक है, एट फाइव या फोर्टी, ठीक। और उसके बाद हमारा आ, कितना बचा, सेवन इधर से एट इधर से, कितना जाएगा सेवेंटी एट, एट नाइन या सेवेंटी टू। और रिमाइंडर कितना बचा हमारा, रिमाइंडर बचा सिक्स। जो रिमाइंडर बचेगा इसको हम राइट साइड यहाँ पे राइट कर लेंगे, ठीक है। फिर इसको एट से डिवाइड करेंगे, एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स, एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स, कितना बचा हमारा थ्री, ठीक है। थ्री हमारा क्या हो जाए, रिमाइंडर बचा, तो रिमाइंडर को हम यहाँ पे राइट कर लेंगे, ठीक है। अभी हमारा सेवन जो है एट से डिवाइड नहीं होगा, जब एट से डिवाइड नहीं होगा तो उसके लिए हम क्या करेंगे, अब हमारा यही आंसर है। आंसर क्या है, मैंने बताया था उसको नीचे से ऊपर की साइड राइट करते हैं, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, सेवन थ्री सिक्स किसमें कन्वर्ट करना है? Octal में। हो गया। ये हमारा क्या है? Octal नंबर, ये हमारा आंसर है। ठीक है। या अगर हमें इसको चेक करना है हमारा सही है कि नहीं सही है, ठीक है, तो इसी नंबर को हमारे जो Octal है अगर इसको Decimal कन्वर्ट करेंगे, Decimal कन्वर्ट करने पे अगर वो हमारा फोर सेवन एट अगर आ जाता है तब हमारा ये क्या है, सही है, अदरवाइज रॉन्ग है। ठीक है, तो यहाँ पे अगर हम हमारा आंसर का चेक भी हो जाएगा और हमारा एक कन्वर्जन भी हो जाएगा। क्या कन्वर्जन हो जाएगा? अब Octal टू Decimal हम एक कन्वर्जन और कर रहे हैं, octal to decimal conversion, octal to decimal. तो मैंने इसी, मैं इसी नंबर को ले रहा हूँ सेवन थ्री सिक्स, हमारा नंबर क्या है, Octal है, इसको कन्वर्ट किसमें करना है, Decimal में। ठीक है, तो मैंने कहा, बताया था उस दिन कि अगर आपका नंबर Octal हो, Octal से Decimal में जाना हो, या बाइनरी टू Decimal जाना हो, या हेक्सा टू Decimal जाना है, ठीक है, तो उसमें क्या होता है, वहाँ पे मल्टीप्लाई किया जाता है। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, जैसे हमारा नंबर क्या है सेवन थ्री सिक्स, ये नंबर है ना। सबसे पहले हम क्या करते हैं, इसको सॉल्व करने के लिए जो नंबर है इसकी पहले पावर लिखते हैं। पावर लिखते हैं क्या, जो नंबर हमारा क्या है सेवन थ्री सिक्स है, तो पहले हम पावर जो है राइट साइड से जीरो से स्टार्ट करते हैं। ये सिक्स की पावर जीरो, थ्री की पावर वन और इसकी पावर सेवन की पावर टू। अब जैसे नंबर हमारा इधर बढ़ता जाएगा two three four five six ऐसे करते चले जाएंगे। ठीक है, लेकिन जब भी स्टार्ट करेंगे जीरो से स्टार्ट करेंगे हम। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए हमारा क्या है, सेवन है ना। अब यहाँ पे सेवन इंटू, अब इसका बेस कितना होता है, एट है Octal का, एट की पावर टू, या सेवन की पावर टू है तो एट की पावर क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा, plus three into three, eight की पावर कितना हो जाएगा यहाँ पे, इसकी पावर वन है तो वन हो जाएगा, प्लस सिक्स है, सिक्स इंटू एट की पावर यहाँ कितना है, सिक्स पावर जीरो है, यहाँ हो जाएगा एट की पावर जीरो। ठीक है, अब यहाँ पे हम मल्टीप्लाई करके ऐड कर लेंगे सबको, जो आएगा वही हमारा आंसर होगा। जैसे एट की पावर टू, तो एट की पावर टू कितना हो जाए, एट एट या सिक्सटी फोर। ठीक है, सिक्सटी फोर में सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, Sixty four seven into sixty four plus three into eight की पावर वन, इसकी वैल्यू कितना हो जाएगा? वन ही रहेगा, प्लस सिक्स इंटू एट की पावर ज़ीरो, जिस नंबर की पावर ज़ीरो होती है उसकी वैल्यू वन होती है, तो एट की वैल्यू कितना हो जाएगा? वन, सिक्स इंटू वन, ये हो गया ना। अब इसको मल्टीप्लाई करेंगे, सेवन फोर या ट्वेंटी एट, एट हो गया, और सेवन सिक्स या फोर्टी टू, फोर्टी टू और टू आपका ये है, तो फोर्टी टू टू कितना हो जाएगा? फोर्टी फोर प्लस आपका एट थ्री या twenty four plus six one या सिक्स। अब सबको ऐड कर लीजिए, एट फोर सिक्स कितना जाएगा? Eighteen, six four ten eight eighteen, और आपका बचा कितना? वन। अब यहाँ जाएगा टू और फोर सिक्स और वन आपका वो था सेवन, और यह कितना यहाँ बचेगा फोर केवल। तो ये हमारा कितना हो गया, इसकी बेस इसका हो जाएगा टेन। तो देखिए तो यही नंबर था हमारा ना फोर सेवन एट। ऊपर देखिए यहाँ पे हमारा नंबर यही था ना, Decimal नंबर ये था, हमने इसको कन्वर्ट किया, Octal हो गया यहाँ पे हमारा, ठीक है। Octal जब इसमें इसी Octal को हमने कन्वर्ट कर दिया किसमें, Decimal में। जब हम Decimal में कन्वर्ट कर रहे हैं तो ये हमारा कितना आएगा, फिर हमारा वही आपका Decimal नंबर आ गया, तो ये हमारा क्या हो जाएगा आंसर, ठीक है। तो एक बार मैं फिर बता रहा हूँ आपको, इससे हमारा क्या है पहला Decimal टू Octal conversion. ये नंबर हमारा Decimal है, इसको Octal में कन्वर्ट करना है। तो Octal में कन्वर्ट करना, अगर कोई भी नंबर हमारा Decimal हो, Decimal से चाहे Octal में जाना हो तो एट से डिवाइड करेंगे, बाइनरी जाना है तो दो से डिवाइड करेंगे, हेक्सा में जाना है तो सिक्सटीन से डिवाइड करेंगे, ठीक है। तो इसको हमें Octal में कन्वर्ट करना है तो Octal का बेस कितना होता है एट, एट होता है तो इस नंबर को हम एट से डिवाइड कर लेंगे। जब नंबर से हमें डिवाइड किया जो रिमाइंडर आएगा उसको राइट साइड लिख लेंगे, ठीक है। अब ये हमारा हमने एट से डिवाइड किया तो यहाँ फिफ्टी नाइन और सिक्स रिमाइंडर आ गया, फिर एट से डिवाइड किया तो यहाँ सेवन आ गया, रिमाइंडर हमारा थ्री बचा, ठीक है। तो अब जो हमारा अब इस सेवन इससे कटेगा नहीं, तो उस कंडीशन में हम क्या करेंगे, ये हमारा आंसर हो गया। रिमाइंडर जो हमारा क्या होता है आंसर होता है। तो हमारा यहाँ पे सेवन बचा रिमाइंडर, यहाँ पे थ्री बचा और यहाँ पे कितना बचा सिक्स। तो हमारा क्या आ गया आंसर सेवन थ्री सिक्स, इसका बेस एट, हमारा क्या हो गया Octal नंबर हो गया।
ठीक है, अब उसके बाद हम क्या करते हैं, अब इसी नंबर को हम Octal to Decimal convert करेंगे। इसलिए हमारा आंसर भी चेक करने के लिए कि जो नंबर हमारा यहाँ पे ये नंबर आ रहा है तब तो सही हमारा है, अगर नहीं आएगा तो कहेंगे हमारी गलती है। ठीक है, तो हमने इसी Octal नंबर को हमने Decimal में कन्वर्ट कर दिया। सेवन थ्री सिक्स हमारा Octal आया था, इसको हमने Octal ले लिया और Decimal में यहाँ पे कन्वर्ट करना है। तो Decimal में कन्वर्ट करने के लिए जब Octal टू Decimal या बाइनरी टू Decimal या हेक्सा टू Decimal अगर जाना होता है या कन्वर्ट करना होता है तो हम उसके बेस से मल्टीप्लाई करते हैं। ठीक है, तो हमारा नंबर क्या यहाँ पे है सेवन थ्री सिक्स। जो इसके सबसे पहले हम क्या करते हैं, यहाँ पे इस नंबर की पावर लगाते हैं। पावर जो है राइट साइड जीरो से स्टार्ट करते हैं, सिक्स की पावर जीरो, थ्री की पावर वन, सेवन की पावर टू। अब जितना नंबर भी रहेगा इससे आगे एक बढ़ता चला जाएगा, एक एक डिजिट बढ़ता चला जाएगा। अब यहाँ पे हमारा सेवन की पावर कितना है टू, तो इसका बेस कितना है एट है, तो एट की पावर टू हो जाएगा, प्लस थ्री इंटू एट, यहाँ थ्री की पावर वन है तो इसकी पावर क्या हो जाएगी एट की power one, plus six into eight की पावर यहाँ पे क्या हो जाएगा जीरो, क्योंकि यहाँ पे सिक्स पावर क्या है जीरो है। ठीक है, अब इसका हम मल्टीप्लाई करेंगे, एट स्क्वायर मतलब कितना हो जाएगा सिक्सटी फोर, और यहाँ इंटू सेवन। ठीक है, उसका मल्टीप्लाई करने पर कितना आ गया फोर हंड्रेड फोर्टी एट। फिर थ्री इंटू एट की पावर वन है तो एट ही रहेगा, थ्री इंटू एट कितना आ जाएगा थ्री एट या ट्वेंटी फोर। ठीक है, प्लस सिक्स, एट की पावर जीरो है, जिस नंबर की पावर जीरो होती है उसकी वैल्यू कितना होती है वन होती है, इसे इसकी वैल्यू क्या यहाँ पे है वन हो गई, एट की value one, six into one equal to six. अब हमने सबको ऐड कर लिया, कितना आ गया फोर हंड्रेड सेवेंटी एट, इसका बेस कितना हो गया टेन। ठीक है, देखिए तो हमारा हमारा आंसर क्या है करेक्ट है। ओके, तो ये आपका हो गया Decimal to Octal conversion and Octal to Decimal conversion. Okay.